जैसे कि दोस्तों हम जानते हैं कि अभी यहाँ पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देख रहे हैं कि किस तरह आपको पेपर इस बार बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। अगर तक अभी तक आपने पिछला वीडियो जैसे सोशल साइंस और उसके पहले हिंदी सब्जेक्ट के मैंने डाल चुका है, तो अभी तक आपने नहीं देखा तो आप जाकर चेक कर सकते हैं मेरे चैनल को, वहां पे आपको मिल जाएगा। तो ये रहा आपके लिए गणित सब्जेक्ट की मॉडल पेपर को यहाँ पे देखते हैं। एक तरफ से हम कहें मॉडल पेपर की अभी तक आपने कोई भी अगर आपके पास पेपर नहीं होगा, आपने कभी बोर्ड एग्जाम नहीं दिया तो आप सोच रहे होंगे कि हमारा पेपर कैसा आएगा। तो ठीक इसी प्रकार आपका पेपर रहता है, आप देख सकते हैं। इसी तरह आपके इसमें किस तरह के क्वेश्चन आपको मैथ से पूछे जाएंगे यही सब हम देखेंगे इस वीडियो में। तो बहुत सारी डिटेल में हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे आपको जानकारी यहाँ से मिलने वाली है, आशा करते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी रुकावट के। तो सबसे पहले आपको जब पेपर मिले तो क्या कीजिए, अपना रोल नंबर भर लीजिए। रोल नंबर भरने के बाद अपना नाम लिख लीजिए। सबसे फर्स्ट काम ये आप करेंगे। सेकंड काम आप क्या करेंगे, जो भी आपका पेपर कोड रहेगा इसको उत्तर पुस्तिका मतलब आंसर आंसर सीट में आप फिल करेंगे। आंसर सीट में इसको फिल कर लेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट सेकंड बात आपका रहा। थर्ड बात, आपको पंद्रह मिनट मिलता है पढ़ने के लिए, तो पंद्रह मिनट पेपर को काफी अच्छे से पढ़िए, एकदम मन लगा कर पढ़िए। पंद्रह मिनट मतलब कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन से क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, पूरे पेपर को देख लीजिए अच्छी तरीके से। देखिए 2020 का पेपर है गणित का। उसके बाद हम आते हैं आपके निर्देश। जो भी ये निर्देश दिए रहते हैं, जब आप पंद्रह मिनट पढ़ लेंगे, पंद्रह मिनट में आपको निर्देश सबसे इंपॉर्टेंट होता है। पाँच मिनट में निर्देश को अच्छी तरीके से पढ़ें और अच्छी तरीके से समझें। देखिए पहले निर्देश में क्या कहा गया है, इस प्रश्न पत्र में कुल सात प्रश्न है। कितने प्रश्न है? सात प्रश्न। सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न के आरंभ में उल्लेख कर दिया गया है कि उसके कितने खंड करने हैं। मतलब अगर कई हो, कभी होता है कि इसमें चार प्रश्न दिया रहता है, निर्देश में दे देगा तीन ही करना है। कई बच्चे गलती कर कर चारों कराते हैं, तो ये गलत है। केवल आपको तीन करना रहेगा, जो भी निर्देश में दिया रहेगा उसी के हिसाब से आप करेंगे। चौथे में प्रत्येक प्रश्न के अंक पे सम्मुख अंक सम्मुख अंकित है, मतलब जो भी अंक जितना आपको मिलेगा इससे, जैसे एक प्रश्न है, इस प्रश्न के सामने आपको पांच नंबर दिया गया है, अगर इस प्रश्न को हल करेंगे तो आपको पांच नंबर मिलेगा। देखिए प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न न आता हो उसे समय नष्ट ना कीजिए। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे लिखा गया है पांचवें में, जो भी प्रश्न आए उसको फटाक देना, आप उसको हल कीजिए। उसमें अगर नहीं आ रहा है प्रश्न तो उसमें क्या करें, समय नष्ट ना करें, उससे आगे बढ़ जाएं। जब पूरा पेपर आपको हल हो जाए, लगभग जो क्वेश्चन आपको हो रहा आ रहा होगा जब हल हो जाए, तब उसके बाद जो क्वेश्चन ना आ रहा हो तब उसको लेकर बैठिए, तब उसको हल कीजिए, तो आपके लिए बेस्ट रहेगा।
अब देखिए, अब प्रश्न पे हम आते हैं कि किस तरह आपके लगभग प्रश्न आपके पूछे जाएंगे, अभी आपको मैं बताते हैं। देखिए यहाँ पे छठवें निर्देश में आपको क्या बताया जा रहा है, यदि रफ कार्य के लिए स्थान अपेक्षित है तो उत्तर पुस्तिका के बाएं पृष्ठ पर कीजिए और उसे फिर काट दीजिए, उस पृष्ठ पर कोई हल न करें। देखिए ये आपके लिए दो पृष्ठ होता है, दो पृष्ठ होता है, तो ये हमारा क्या है, बायां मतलब लेफ्ट, और ये हमारा राइट। तो इस पे आप रफ कार्य कीजिए, लेकिन इस पे कोई ये नहीं कि इतना में रफ कर दिए और इतना में हम क्या करें, आंसर लिखते रहे, इतना में आंसर इतना में रफ, ये गलत रहेगा। अगर इसमें रफ कर रहे हैं तो इसको इस तरह एक बार में पूरा काट दीजिए। यहाँ पे यही बात है, यहाँ पे बताया गया है। रचना के प्रश्नों के हल हल में रचना रेखाएं न मिटाइए, यदि पूछा गया हो तो संक्षेप में रचना के पद अवश्य लिखें। देखिए जो भी आपका रचना ध्यान से बनाए और एक बार जो बना देते हैं उसको न मिटाएं और इसका जो रचना के पद हो उसको अवश्य लिखें। उसमें अगर नहीं कहा है तब भी आपको यहाँ पे लिखना है, क्योंकि यहाँ पे निर्देश में दे दिया गया है। आठवां में प्रश्न संख्या एक के अतिरिक्त सभी प्रश्नों को हल के क्रियापद स्पष्ट रूप में लिखिए। प्रश्नों के हल को उत्तर पुस्तिका के दोनों ओर लिखिए। देखिए दोनों ओर मतलब ये राइट है, फिर इसको पलटेंगे तो इसके बाद लेफ्ट आएगा, तो ये दोनों ओर आपको हल करना है। और प्रश्न वन, देखिए यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्न को हल करने के लिए नहीं बोला गया है, क्योंकि पहला प्रश्न हम जानते हैं हमारा बहुविकल्पी होता है। इसके अलावा सभी प्रश्नों के क्रियापद को स्पष्ट रूप में लिखने के लिए यहाँ पे बोला गया है। नौवें को देखते हैं, नौवें पॉइंट को, जिन प्रश्नों के हल में चित्र खींचना आवश्यक है उनमें स्वच्छ स्वच्छ एवं स्पष्ट चित्र अवश्य खींचिए। चित्र के बिना ऐसा हल अशुद्ध अथवा अपूर्ण माना जाएगा। जिनमें चित्र कहा है बनाने के लिए उसको चित्र जरूर खींचिए, अन्यथा अगर आप नहीं बनाते हैं तो वो चित्र के बिना हल अशुद्ध अथवा अपूर्ण माना जाएगा, मतलब आपको उस पर नंबर नहीं मिलेगा। तो जरूर उसका चित्र बनाए, पेंसिल से आपको चित्र बनाना है, ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा। देखिए खंड ख में आपको सॉरी सभी खंड करना यहाँ पे अनिवार्य है। प्रत्येक खंड के उत्तर के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक सही है, सही विकल्प छांट कर उसे अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखे। कोई एक विकल्प आपको केवल डायरेक्ट लिख देना है, रफ में हल कीजिएगा, कोई एक आप यहाँ पे उत्तर लिख हल लिखिएगा, जैसे यहाँ पे क का क हल, सॉरी यहाँ पे क इस तरह डालेंगे, क का हल, सीधे आप आंसर चार है तो चार आंसर लिख देंगे इस तरह। एक नंबर यहाँ से देखिए, एक नंबर यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह आपको एक नंबर ख से भी मिल जाएगा, ग से भी मिल जाएगा एक नंबर, घ से भी आपको एक नंबर और अंग से एक नंबर।
इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर हल कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत आपके लिए बोर्ड एग्जाम से बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये आपके लिए है। चौ से भी आपको एक नंबर, मतलब कि यहाँ पे छह प्रश्न दिए गए हैं छह नंबर के। अब देखिए, अब आते हैं दूसरे प्रश्न पे। सभी खंड यहाँ पे भी करने अनिवार्य है, तो जो भी आपके प्रश्न इसमें दिया गया सभी करना अनिवार्य है। मतलब कि चार प्रश्न इसमें दिया गया, देखिए क ख ग घ, चार प्रश्न है चार नंबर के, मतलब एक एक नंबर के समूह पे यहाँ पे अंक दे दिया गया है। इसको देखते हुए आप इसको हल करें। देखिए, जब ख को आप हल करेंगे तो इस चित्र को जरूर बनाइएगा आपके आंसर शीट पे, जिससे कि मालूम हो कि ये किसका आंसर है, आपको हल करने में भी आसानी रहेगा। तो इसका जरूर चित्र बनाए। अब देखिए तीसरे प्रश्न पे आते हैं। तीसरे प्रश्न में आपको सभी खंड कीजिए, इसमें भी देखिए, इसमें भी चार प्रश्न दिए गए हैं, चारों प्रश्न में दो दो नंबर के प्रश्न यहाँ पे दिए गए हैं, तो टोटल आठ नंबर नंबर यहाँ से आपको मिलेगा। मैं एक बात और मैं बता दूं कि ये आपके लिए मैथ है, मैथ में थोड़ा भी कहीं गलत होगा आंसर गलत हो जाएगा, जिसकी वजह से टोटल दो नंबर कट जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, अच्छी तरीके से हल करना होगा। और एक बात, स्टेप बाय स्टेप पे आपको नंबर मिलता है, ये मैं आपको बता दूं। तो आप अच्छी तरीके से फार्मूले को जरूर याद रखिएगा, जिससे कि आपको फार्मूले पे भी एक नंबर मिल जाएगा अगर आप क्वेश्चन क्वेश्चन के आंसर में लिखते हैं तो। देखिए सभी खंड यहाँ पे भी करने अनिवार्य है। यहाँ पे भी आपको दो दो नंबर के प्रश्न दिए गए हैं। देखिए दो दो नंबर के प्रश्न यहाँ से आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे दिए गए हैं। चौथा प्रश्न हो गया। अब आते हैं हम पांचवें प्रश्न पे। पांचवें प्रश्न में भी आपको चार प्रश्न देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे चार चार नंबर के प्रश्न पूछे गए हैं, चार चार नंबर के प्रश्न पूछे गए, चार चार नंबर के। देखिए क ख ग घ चार नंबर के प्रश्न दिए गए हैं। जब इस बारंबारता को आप हल कीजिएगा तो इसको अपने कॉपी में जरूर बनाइएगा। जब आप इसको ख को हल कीजिएगा तो इसको आप जरूर इसको अपने कॉपी में भी जो आंसर शीट है उसमें बनाइएगा और इसके रचना के पद इसमें जरूर लिखिएगा। जो भी सॉरी ये आपको हल करना है, सॉरी। देखिए छठवां प्रश्न आपको दिया गया है। छठवें प्रश्न में भी आपको चार प्रश्न है। चार प्रश्न में आपको चार चार नंबर के प्रश्न यहाँ से भी पूछे गए हैं। तो पांचवें और छठवें प्रश्न को मिलाकर सोलह नंबर के प्रश्न यहाँ से, सॉरी सोलह नंबर के प्रश्न यहाँ से बनते हैं। देखिए पांचवें प्रश्न से सोलह नंबर और यहाँ से भी सोलह नंबर, तो आपको टोटल कितने नंबर, बत्तीस नंबर प्रश्न यहीं से बनते हैं और सत्तर नंबर हमारा पूर्णांक है। मतलब कि एक तरफ से फिफ्टी परसेंट यहीं से आपको छठवें और पांचवें प्रश्न से फिफ्टी नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक। और जो भी आपका परसेंटेज एक तरफ से बनेगा वो आप पहले दूसरे तीसरे प्रश्न से एक तरफ से अच्छा परसेंटेज बनेगा। तो इसको जरूर आप हल कीजिएगा अच्छी तरीके से।
तो ये रहा। उसके बाद आपके लिए सातवां प्रश्न। सातवें प्रश्न में आपको देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है सातवां प्रश्न। सातवें प्रश्न में आपको क्या कह रहा है, देखिए इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें अथवा कर कर दिया है। अथवा कर कर मतलब क में भी दो प्रश्न दिया गया, एक प्रश्न यहाँ पे है और एक प्रश्न यहाँ पे भी है। ख में भी दो प्रश्न दिया गया, एक तरफ से हम विस्तृत उत्तरीय प्रश्न बोल सकते हैं। छह नंबर यहाँ से और छह नंबर यहाँ से, मतलब कि बारह नंबर प्रश्न यहाँ से पूछा जा रहा है। तो आप देखिए एक, एक आंकड़ा आप निकालेंगे तो पांचवें प्रश्न से सोलह नंबर, छठवें प्रश्न से छठवें से आपको सोलह नंबर और आपके सातवें प्रश्न से आपको बारह नंबर, तो छह छह बारह, दो चौदह को चार और दो तीन एक चार, चौवालीस नंबर के प्रश्न यहीं से पूछे जा रहे हैं। चौवालीस नंबर प्रश्न मतलब कि एक तरफ से आपको अति लघु उत्तरीय और सॉरी बहुविकल्प आपको विस्तृत उत्तरीय प्रश्न से आपको बारह नंबर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और लघु उत्तरीय प्रश्न से आपको सोलह सोलह नंबर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, मतलब बत्तीस नंबर के प्रश्न यहाँ से आपको पूछे जा रहे हैं। मतलब विस्तृत उत्तरीय प्रश्न और लघु उत्तरीय प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छी तरीके से हल कीजिएगा, क्योंकि मैथ है, मैथ में थोड़ा भी गलत होता है तो आपका आंसर गलत हो जाता है। तो फिलहाल था इस वीडियो में मैथ, कमेंट कर कर जरूर बताइए आपको अगला सब्जेक्ट कौन सा देखना चाहेंगे। तो फिलहाल था इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।